दोस्तों, वंदे मातरम। Pakistan को अगर कोई एक परसेंट या पॉइंट एक परसेंट भी मौका देना कि भाई भारत को उकसाना है, तो वो मौका कभी नहीं छोड़ता। भले ही भारत उस मौके से उकसे या ना उकसे, वो एक बात की बात है, लेकिन क्योंकि Pakistan उन आंटियों की तरह है जिनके पास सिर्फ एक दूसरे की बुराई करने के अलावा कोई काम नहीं रहता है, तो इसीलिए वो भी सिर्फ भारत को बुरा दिखाने में, बुरा भला बोलने में, भारत की बुराई करने में ही पूरे टाइम बिजी रहता है। और शायद यही कारण है कि एक दिन के अंतर से आज़ाद हुए दो देशों में से भारत आज कहाँ पहुँच चुका है, जहाँ पे हम लोग फ्यूचरिस्टिक बातें कर रहे हैं, एप्लीकेशंस की बातें कर रहे हैं, स्टॉक्स की बातें कर रहे हैं कि भैया आप मोबाइल से भी आजकल स्टॉक कर सकते हो। वहीं Pakistan में आज भी वही घिसी पिटी चीज़ें चल रही हैं और आज भी देश के लोग सिर्फ रोते रहते हैं और प्रधानमंत्री को गालियाँ बकते रहते हैं। हालांकि होता ये भारत में भी है, पर भारत में लोग ये सुनियोजित प्रोपेगेंडा के चलते करते हैं, लेकिन Pakistan तो उन्हीं आंटियों की तरह है जो कि बस यही काम करता रहता है। अब Pakistan ने एक नया खेल चला है। किम जोंग उन जो कि नॉर्थ कोरिया के राष्ट्रपति है, वो पूरे टाइम जिस तरीके से अपने देश के लोगों को अपने देश का गुणगान करने के लिए बोलता रहता है ज़बरदस्ती तरीके से, कुछ ऐसा ही कदम उठाया है Pakistan के Imran Khan ने और लोगों को मतलब ज़बरदस्ती अब Pakistan का नक्शा रोज़ाना देखना पड़ेगा। Pakistan सरकार ने सभी न्यूज़ चैनलों को रात नौ बजे बुलेटिन प्रसारित करने से पहले देश का नया नक्शा दिखाने का आदेश दिया है। आपको जानकर हैरानी होगी, लेकिन ये सच है कि ये नक्शा पूरी तरह से गलत है, जिसे लोगों को दिखाकर उन्हें गुमराह करने की तैयारी की जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक Pakistan इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नियामक प्राधिकरण मतलब पी ई एम आर ए के ने अधिसूचना जारी की है कि सभी चैनल्स मतलब सरकारी व निजी पिछले साल अगस्त में प्रधानमंत्री Imran Khan द्वारा जारी किया गया नया नक्शा दिखाएं। नया राजनीतिक नक्शा रोजाना न्यूज बुलेटिन से पहले दो सेकंड के लिए दिखाना होगा। अधिसूचना में इसको लेकर सूचना और प्रसारण मंत्रालय के संदर्भ का हवाला दिया गया है। Imran Khan ने अगस्त दो हज़ार बीस में इस नए राजनीतिक मानचित्र को जारी किया था, जिसमें जम्मू कश्मीर और लद्दाख ही नहीं बल्कि गुजरात के जूनागढ़ पर भी उसने दावा ठोक दिया था। विवादित नक्शा ऐसे समय पर जारी किया जाए जब भारत और नेपाल के बीच में सीमा विवाद चल रहा है। मालूम हो कि पेमरा Pakistan की मीडिया अथॉरिटी है। इससे पहले भी पेमरा पर न्यूज़ चैनलों के खिलाफ कई आदेशों के जरिए कठोर नीति अपनाने के आरोप लगातार ही लगते रहे हैं। पेमरा द्वारा जारी की गई अधिसूचना में कहा गया है कि सभी समाचार चैनल सार्वजनिक या फिर निजी को रोजाना रात नौ बजे समाचार बुलेटिन प्रसारित करने से पहले दो सेकंड के लिए Pakistan के राजनीतिक नक्शे को फ्लैश करना होगा। पेमरा का आदेश रविवार तीन नवंबर से सार्वजनिक हो गया है। इसको लेकर फाजिल जामली ने भी ट्वीट करके बताया कि mapping the country in new dimensions, government mandates all TV channels to flash the map of Pakistan for two seconds before airing the news bulletin at nine P M on regular basis. Why not national anthem and asking people to stand before watching the bulletin. ऐसा करेंगे तो उनको गालियां ना पड़ेंगी। पेमरा के मुताबिक सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के सोलह दिसंबर के एक पत्र के जवाब में टीवी स्टेशनों को निर्देश जारी किए गए थे और सूचना एवं प्रसारण मंत्री फवाद चौधरी ने पेमरा को निर्देश भेजने के, के अपने मंत्रालय के फैसले का बचाव करते हुए कहा कि सरकार को पेमरा अध्यादेश दो हज़ार दो की धारा पाँच के तहत ऐसा करने का पूरा अधिकार है। बता दें कि भारत को उकसाने और दुनिया का ध्यान अपनी ओर खींचने के लिए Pakistan ने भारत की सीमा को अपने नक्शे में दिखाया था। अगस्त में यह नक्शा लॉन्च करने के बाद Imran Khan ने कहा था कि आज एक ऐतिहासिक दिन है, हमने Pakistan का एक नया राजनीतिक मानचित्र लॉन्च किया है जो पूरे देश के साथ साथ कश्मीर के लोगों की उम्मीदों के अनुसार है। ये नक्शा पिछले साल पाँच अगस्त को भारत सरकार के अवैध कृत्य का भी विरोध करता है। मतलब यहाँ पे धारा तीन सौ सत्तर की बात करी थी Imran Khan ने कि भैया देखिए उन्होंने कितना गलत काम किया था और उस गलत काम को हम यहाँ पर सही कर रहे हैं। Imran Khan को अधिकतर चीज़ें समझ में आती नहीं है और इस दकियानूस चीज़ को करके वो अपनी पब्लिक का ध्यान जो है वो खींचना चाह रहे हैं अपनी तरफ, जैसा कि चाइना करता है। कुछ भी चीज़ होती है सीमा पर तो वो अपने देश को, मतलब देश में कुछ भी चीज़ ख़राब होती है तो देश के लोगों का ध्यान सीमा की तरफ खींच देता है कि भैया हमको आपके पेट्रियटिज्म की ज़रूरत है, ताकि देश में ध्यान कम जाए। ठीक है, ऐसा ही Pakistan में अभी देश की हालत क्या चल रही है वो जानते हैं और वो अब ध्यान सीमा की तरफ खींचना चाह रहे हैं। आप क्या कहना है इस मामले में मुझे comment करके जरूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।